कि जिते हिट्टेंडर रान कुरून नू लेके पूरे सुब्वे पार वीचे हर्दालदा से इस्तरा जा रही है ते प्रणोल पंपा उते लम्मिय लेना लग गया हना इस समधी उरुसत कारिये मेलों लोकर जागर किता जा रहे है कि इस कुरून दे वीचे अगर जे थोड़े सब्सक्राइब को पुझा थोड़े पर कुरून लागू नी होएगा दिदा साल जी सजा जब पांजी लखर पे जर्माना ऐस तरह कोई कुनून नहीं बनाया गया तो इसमादी की पुरुस्टिकारी जारकरी देरना तो तुन सुना देया तो दुझे पासे एक नम एलान कि सब्सक्राइब करने कारण क्या है जिसके पीछे की वजह क्या है और सही में क्या कानून आया है जो पुराना कानून था और नया कानून है उसमें बहुत बड़ा तफावत नहीं है अभी आप लोगों ने देखा होगा आए दिन लास्ट पांट दस साल में ऐसे बहुत सारे एक्सिडेंट कार के द्वारा भी होते है कि बहुत फीड में कार चलाते हैं सो डेट सो दोसों की स्पीड तक कार चला के चले जाते हैं और एक्सिडेंट करके कोई लोग एक किया एक से ज्यादा लोग मर जाते हैं और फिर जब इन्वेस्टिकेशन करने की बारी आती है तो वेसी कार या कुछ भी मिलता नहीं है ड्राइवर कौन है क्या नहीं तो जो लोग मर जाते हैं उसके फैमेली को कुछ ना कुछ मुआवजा मिले उसके लिए ये कानून में ये प्राउदान इसकी पिच्छे की वज़े ये है को यहादमी है वो पूरे फैमिली का परनफोशन करता है उसको खाना पीना देता है बाहर कमाने जाता है आप लोग ड्राइवर है तो आप लोग आसाम से गुजराद आते हैं गुजराद वाले तामिल लाड़ू जाते हैं पूरे देश में घूमते रहते हैं इसलिए पेसे कम लगता है और ये तब लगता है इसमें दो है जो कलम है उसमें 2 प्रावधान है एक वे세요 click on macht oxygen हुआ है ज्जाता है तो उसकी 5 साल की सजा है दूसरा अबस्ट के सब आपकिरों जाते हैं औरLes आप खुद भी बाग जाते हैं और किसी को पता नहीं करते हैं तो वो दूसरा प्रावदान है वो है कि वो उसमें दस साल की सजा की अगर आप एक्सिडेंट हुआ है आपकी गाड़ी छोड़के नदी की जो भी पुलिस टेसन है नदी की जो भी मेंजिस्टेट साहब है उनके लोगों के बहुत सारे दोस्त होगे जो डॉट होगे जिनके एक्सिडेंट हुए उनमें कहीं आपने सुना है को तीन साल या पांच साल जयल में रहा है और पुलिस से चले गए तो अगर आपको डर लगता है कि चलो लोग ही कट्टा हो गया और आपको मारेगी एक्सिडेंट की बज़े से तो आपका राइट है कि आप वहाँ से बाग जाओ पर आप बाग के अपने राज्य में कहीं दूसरी जगह पे ना चले जाओ आपके ट्रांस्पोर्टर है आपका जो अगर बिल्कुल पीछे दकेला जाता है फिर उसको फिजीकल आजरी जो अपने आदमें उसकी नहीं मिलती है ना इसका मेंटल सपोर्ट मिलता है कि उसके आदमी तो चला गया और मैंचीज बच्चों की परवरिस जिसमें उसका एज्यूकेशन और रुप जाता है लोगों क खाना पिना रुप जाता है तो वह सब कब होता है जब सामने वाले की गाड़ी ना मिले अगर गाड़ी गया तो थर्ड पर्ट इंशरंस रहता है तो इंशरंस वाले पेशे चुका देगे उसमें कोई बड़ी बात नहीं है तो यह सब जो हो में लिए अभी विछले 5-10 साल पर ज्यादा तर यह सब के लिए कितना बड़ा आदमी और चोटा आदमी और यही एक्ट लगेगा और जो यह एक्ट लगा है आप सोचिए आज आप ड्राइविंग करें आज ट्रॉक में है ठीक है खल आप भी बैक लेकर कहीं जा रहे होगे आपका भी एक्सिडेंट होगा ना करें कुद्रस और आपके साथ कुछ हुआ तो आपके फैमिली के लिए क्या रहेगा कुछ नहीं और ड्राइवर कुछ नहीं मिलेगा तो फिर इंचरंज भी नहीं मिलेगा आपके परिवार वाले भी कहीं किसी जगह पर ऐसे हो सकते हैं विक्तिम भोग बननार ठीक है तो यह सब के लिए हैं जनरल सोच के लिए इसी के खिलाब जाके यह ड्राइवर को इसा करने के लिए और दूसरी बात है साथ लाग मुवजे की बात जो हो रही है ड्राइवर लोग समझे एक साथ लाग तो जैसे की एक्सिडेंट हुआ और वही क्या वही नहीं बोलेंगे पुलीस या कोई के चलो साथ लाग बरो अभी अभी वरना जेल में जाओ वो तो जब केस चलेगा ट् जैसा मत करो ड्राइवर लोग है ठीक है आप आसाम से तमिल नाडू से मनिपूर से कहां कहां से या कमाने आते हैं आप लोग यह होगे तो आपने किया होगा यह नहीं कि होगा तो आप लोग दोसी पाया जाओगे आपको पकड़ा जाएगा तो जब एक्सिडेंट होगा त जिसके लिए आप इलोग जैल में ना जाए उसके लिए अभी जैना पड़ेगा तो आप अपने दिमाग लगाओ आपका ओटसेप जो आ रहा है उसके उपर सिर्फ निर्वर ना रहो जो भी वीडियो आ रहे है उस पर निर्वर ना रहो जहांपर भी ब्लोग है कोई बोल ड्राइवर उस उन्होंने इसको मारा होगा तो ड्राइवर ही ड्राइवर को परेशान कर रहे हैं पूरे इंडिया में पूरे घुजरात में पूलिस प्रसेशन आपके साथ में आपको मां जागमान टीवी लेगी हरीश बठला